नमस्कार दोस्तों, फिर से मैं हाजिर हूँ एक कॉन्स्टिट्यूशन का एक वीडियो लेके। इसमें देखिए हम लोगों ने परिचय तक समाप्त कर दिया था। अब आज जो है हम लोग भारतीय संविधान के भाग के विषय में जानेंगे, किस भाग में कितने अनुच्छेद आते हैं, ठीक है। और पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आगे के अपडेट आपको मिलते रहें, जो भी वीडियो मैं अपडेट करूँ वो आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक जो है भारतीय संविधान के भाग। इसमें है भारतीय संविधान 22 भागों में विभाजित है तथा इसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद एवं 12 अनुसूचियां हैं। अब जैसे कि किस भाग में क्या है, किसके बारे में जानकारी दी गई है और कितने अनुच्छेद हैं, आज हम लोग उसको कवर करेंगे और फिर उसके बारे में अगले वीडियो में एक एक भाग लिया जाएगा। और हर अनुच्छेद जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं उसमें ज़्यादा थोड़ा लंबी वीडियो बन सकती है, छोटे होंगे उसको कम समय में किया जाएगा। तो जिसको कम आपको शेयर करना हो, जानकारी लेनी हो, उसको आप शेयर कीजिए, ठीक है। तो आज का टॉपिक हम लोग शुरू करते हैं भारतीय संविधान के भाग, ठीक है। जैसे पहले भाग में है संघ और उसके क्षेत्र। इसमें संघ और उसके क्षेत्र भाग एक है और अनुच्छेद एक से चार तक हैं, ठीक है। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, भाग एक में संघ और उसके क्षेत्र, संघ और उसके क्षेत्र अनुच्छेद एक से चार। अब भाग दो में नागरिकता अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। बस इतना आपको अभी मोटा मोटा याद रखना है। आपको पहले इसको याद करेंगे, फिर उसके अंदर की चीज़ें जब अगला वीडियो होगा या फिर उसके आगे जो भी उसके अंदर होगा, हर विषय के अंदर जो अनुच्छेद होते हैं तो उसके बारे में डीपली से बात किया जाएगा, ठीक है। इसलिए आज मैं जल्दी से जितने भी भाग हैं उसको मैं ख़त्म कर देता हूं कि आप लोग जो है उसके विषय में आगे जान सकें, ठीक है। जैसे नागरिकता में हम लोग थे, भाग दो नागरिकता अनुच्छेद पाँच से ग्यारह, भाग तीन मूलभूत अधिकार अनुच्छेद बारह से पैंतीस, थर्टी फाइव, ट्वेल्व से थर्टी फाइव, भाग चार से, भाग चार में जो है राज्य के नीति निदेशक तत्व, directive principle of state policy जो है डीपीएसपी हम लोग कहते हैं जो, ठीक है, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। अब भाग चार ए फोर ए जो है मूल कर्तव्य है अनुच्छेद इक्यावन वन, इक्यावन ए जो है, सॉरी इक्यावन ए, ठीक है। और भाग पाँच जो संघ है अनुच्छेद फिफ्टी टू जे वन फिफ्टी वन, भाग छः राज्य के बारे में बताया गया अनुच्छेद वन फिफ्टी टू से टू थर्टी सेवन, भाग सात संविधान सातवां संशोधन इसी में हुआ था, अधिनियम नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी सिक्स द्वारा निर्मित है अनुच्छेद टू थर्टी एट जो है। भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र अनुच्छेद टू थर्टी नाइन से टू फोर्टी टू, भाग नौ में पंचायत के बारे में जो है अनुच्छेद टू फोर्टी थ्री से two four two four three O, ठीक है, भाग नाइन ए में नगर पालिकाएँ के बारे में विषय में बताया गया है। इसमें जो है आर्टिकल जो है टू फोर्टी थ्री पी से two forty three Z G जो है भाग टेन में अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र के बारे में, अनुसूचित जनजाति जो है और उसका क्षेत्र के बारे में इसमें आर्टिकल 244 से 244 ए भाग ग्यारह संघ और राज्य क्षेत्रों के बीच संबंध क्या होते हैं, इसमें आर्टिकल 245 263 तक हैं। भाग बारह वित्त संपत्ति संविदाएँ और वाद जो हैं इसके बारे में बताया गया है, इसमें अनुच्छेद 264 से 300 ए तक है। भाग तेरह जो है भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य और समागम जो है अनुच्छेद 301 से 307 तक। भाग 14 संघ और राज्यों के अधीन सेवाएँ जो हैं अनुच्छेद 308 से 323 तक। भाग 14 ए का अधिकरण अनुच्छेद 323 ए से 323 बी। भारत 15 ये जो है भाग 15 जो है निर्वाचन जो है अनुच्छेद 324 से 329 ए। भाग 16 कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध के संबंध में बताया गया है अनुच्छेद 330 से 342 तक 342 तक। भाग 17 राजभाषा के बारे में बताया गया अनुच्छेद 343 से 351 तक। भाग 18 आपात उपबंध, जो आपात उपबंध होते हैं उसके बारे में बताया गया है अनुच्छेद 352 से 360। भाग 19 प्रकीर्ण जो है अनुच्छेद 361 से 367 तक। और अब इसमें भाग 20 में जो है अगर संविधान में कोई भी संशोधन होता है, ठीक है, इसके बारे में बताया गया है। भाग 21 में अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध के बारे में अनुच्छेद 369 से 392 तक और लास्ट वाला जो भाग दो तो आप सब पता ही है, संक्षिप्त नाम है जो है प्राधिकृत पाठ और निरसन के बारे में बताया गया उसमें अनुच्छेद 393 से 395 के बारे में। तो फिर इतना हमने आपको बता दिया है और इसके विषय में और भी जानकारी आपको हम देते रहेंगे आप लोगों को। तो अपडेट रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जो जहाँ तक आपको नॉलेज के लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है और कोई पर्पज़ इस वीडियो का नहीं है कि और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पता होनी चाहिए। और ये जो है नए जो स्टूडेंट्स हैं जो एलएलबी कर रहे हैं या करना चाहते हैं या फिर जो लॉ के बारे में जानकारी या भी जो इस संविधान के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं और शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो आप शेयर कीजिए इसको, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you.